तो आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं एक ऐसी छोटी सी बच्ची के लिए ये Dollcake बनाने जा रही हूँ, जिनके पेरेंट्स मेरे पास बड़ी ही उम्मीद से आए थे और बोले 200 से 300 रुपए का क्या कोई Dollcake बन सकता है। तो मैंने उन्हें खाली हाथ नहीं लौटाया, हालाँकि Dollcake 400-500 तक जाता है, बट वो उम्मीद से आए थे और उनकी कंडीशन भी ठीक नहीं थी, तो मैंने जितने में केक बनाया उतने में ही उनको दे दिया। कोई बात नहीं, इस बार की प्रॉफिट नहीं बल्कि उससे भी ज़्यादा अनमोल जो दुआएं होती हैं उनसे मैं अपना काम करूंगी और यहाँ पर आपको तो मैं सिखा ही रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको कम रेट्स के Dollcake बनाने के ऑर्डर आते हैं तब आप इस तरीके के जो पेपर स्टिकर्स आते हैं ना डॉल वाले, उनको ले सकते हैं। और अगर ये भी नहीं मिल पाते तो आप किसी भी प्लेन पेपर पर जो भी कैरेक्टर आप चाहते हैं उसका एक प्रिंट आउट ले लें। आराम से दस रुपए का मार्केट से आप ले सकते हैं, किसी भी फोटो का अपने मोबाइल में ले जाइए और वो भैया दस से बीस रुपए में आपको ये बना करके दे देगा। क्योंकि जो एडिबल फोटो होती है फ्रेंड्स वो काफी कॉस्टली होती है, तो हर जगह अवेलेबल भी नहीं होती। तो आप ये वाला मेरा जो ट्रिक है उसे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया है, एक छोटी सी डॉल का पिक्चर लिया था गूगल से और उसे एक प्लेन पेपर पर प्रिंट आउट कर लिया है। यहाँ पर देखिए ओलाफ भी है, ये मैंने कभी किसी और यूज के लिए लिया है और मैं आपको इसी से आज बनाना सिखाऊंगी क्योंकि हर किसी के पास वो स्टिकर नहीं होते। तो मैंने जो डॉल का प्रिंट लिया है उसको सबसे पहले तो मैं सीजर से कट कर लूंगी इस तरीके से, और ऐसा स्टिकर तो I hope सभी के पास हो जाएगा। चलिए इसको साइड में रखते हैं और बनाते हैं केक का बैटर। यहाँ पर मैंने छह इंची का बर्तन लिया है जिसमें मैंने नॉर्मल सा एक बटर पेपर लगा करके अच्छे से ऑयल से इसे ग्रीस कर लिया है। इसे साइड में रखते हैं और बनाते हैं केक का बैटर। तो आधा केजी का केक मैं बना रही हूँ, उसके लिए डेढ़ कप मैं अपना ट्रोपोलाइट का ये प्रीमिक्स ले रही हूँ। इसी के मेजरमेंट के हिसाब से डेढ़ टेबल स्पून मैं ऑयल डाल रही हूँ। ये फॉर्च्यून का ऑयल है फ्रेंड्स, और केक मैं पाइनएप्पल फ्लेवर का बना रही हूँ तो दो से तीन ड्रॉप मैंने पाइनएप्पल फ्लेवर की डाल दी। साथ ही मैंने एक से दो ड्रॉप येलो जेल कलर का डाला है और पानी से इसका बनाएंगे स्मूथ सा बैटर। अगर आपके पास पाइनएप्पल का एमल्शन है ना फ्रेंड्स, तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। उसमें आपको कलर और फ्लेवर अलग से डालने की जरूरत नहीं होगी, एक साथ ही आप यूज कर सकते हैं। तो अच्छे से देखिए बैटर बना लिया है, लगभग थ्री फोर्थ कप पानी इसमें लगा है। और अब इसे ट्रांसफर कर देंगे अपने ग्रीस किए हुए केक टिन में। तो बर्तन हमारा छह इंची का है ना, इसलिए बहुत ज्यादा हाइट केक की नहीं आएगी, बट हाँ ऊपर का सरफेस अच्छा मिलेगा जो कि आज की हमारी रिक्वायरमेंट है। तो अच्छे से इसे टैप कर लेंगे और आज मैं इस केक को अपने Agaro के एयर फ्रायर में बेक करूंगी। तो सबसे पहले तो इसको प्रीहीट करेंगे लगभग पंद्रह मिनट के लिए। इसमें ये ऑटोमेटिक सेट है और जब ये ऑफ का साइन दे दे इसका मतलब ये गर्म हो चुका है। अब इसकी जो स्क्वायर बास्केट आती है इसके अंदर आप अपना केक मोल्ड रख सकते हैं। और आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, मैं स्टील का बर्तन भी यूज कर रही हूँ आराम से। तो इस एयर फ्रायर के अंदर कोई भी मेटल आप यूज कर सकते हैं। और बस इसको इसमें इंसर्ट कर देंगे, एयर फ्रायर को बंद करके इसके अंदर कुछ सेटिंग कर देंगे, जैसे टेम्परेचर हम वन एटी दे देंगे और टाइमर यहाँ ट्वेंटी फाइव मिनट्स दे देंगे। आप चाहे तो ओटीजी में भी सेम टेम्परेचर और सेम टाइम के हिसाब से बेक कर सकते हैं। और देखिए हमारे एयर फ्रायर के अंदर फ्रेंड्स पच्चीस मिनट में केक कितना बढ़िया बन करके रेडी हुआ है। तो अगर आप इस एयर फ्रायर को परचेज करने में इंटरेस्टेड हैं तो इसका जो online purchase link है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो यहाँ पर अब केक को ठंडा करने के लिए हम छोड़ देंगे और जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा फिर हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो चाकू की मदद से आप इसकी साइड्स को थोड़ा थोड़ा स्क्रैच कर लीजिएगा और फिर फ्लिप करके हल्का सा टैप करके आप इसे इजीली बाहर निकाल सकते हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया परफेक्ट कलर आया है और मुझे इसी तरीके का कलर फ्रेंड्स पसंद है, बहुत ज़्यादा सफ़ेद सफ़ेद मुझे अच्छा नहीं लगता। और अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसकी टॉप लेयर को रिमूव करेंगे। तो मेरे केस में देखिए बिल्कुल भी डोम शेप नहीं आई है, बट इन केस आपके केक में डोम शेप आ जाती है तो आप उतनी लेयर को रिमूव करें जिससे वो बिल्कुल बराबर हो जाए और घबराए नहीं, उससे आपका कोई केक वेस्ट नहीं होगा। आप मिडिल में उस लेयर को कहीं पे भी यूज कर लें। मैंने तो साइड में रख दिया है क्योंकि बहुत कमी नाम मात्र का मैंने निकाला है। और अब इस केक की मैं तीन लेयर कट करूंगी, बहुत पतली पतली कट होंगी। आप चाहें तो दो लेयर से भी काम कर सकते हैं, बट तीन हो रही है इजीली इसलिए मैं कट कर रही हूँ। लेकिन जबरदस्ती में आप तीन लेयर मत कीजिएगा फ्रेंड्स, अगर आप किसी ऐसे बर्तन में केक बना रहे हैं जिससे हाइट कम आई है, क्योंकि ऐसा करने में ही लोग अक्सर अपना केक तोड़ फोड़ देते हैं। और यहाँ पर देखिए हल्का सा किनारा मुझसे भी टूट गया है, बट मैं मैनेज कर लूंगी। चलिए अब यहाँ पर आधा केजी का केक होता है तो हमें 250 ml क्रीम लगती है फ्रेंड्स, बट मैं यहाँ 200 ml ही क्रीम व्हिप कर रही हूँ क्योंकि मेरा जो design है उसमें मुझे बहुत एक्स्ट्रा क्रीम नहीं चाहिए। तो मैं अपने Agaro के देखिए stand mixer में ही इसे व्हिप कर रही हूँ और हाई स्पीड पे मैंने इसे व्हिप किया है जिससे कि देखिए परफेक्ट स्टिफ पीक्स बन गई हैं। चलिए इसे साइड में रखते हैं और केक की असेंबलिंग स्टार्ट करते हैं। तो जिस भी फ्लेवर का केक बना रहे हो आप उस हिसाब से उसका कोई क्रश यूज करके आप बड़े बोर्ड के ऊपर केक को असेंबल कर लीजिएगा। चीनी और पानी का मॉइस्चर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं अगर आपका केक आपको ड्राई लग रहा है, अदरवाइज केक अगर सॉफ्ट है तो जरूरत नहीं है, आप स्किप भी कर सकते हैं इस प्रोसेस को। अब यहाँ पर मैंने एक जो टॉप लेयर है उसको पहले रखा है, थोड़ी सी क्रीम अप्लाई करी है, साथ ही लगा रही हूँ पाइनएप्पल का क्रश। अच्छे से इसको स्प्रेड करेंगे, फिर रखेंगे सेकेंड लेयर और ऐसा करते करते तीनों लेयर को असेंबल करके पहले इसकी क्रम कोटिंग करेंगे और फिर उसकी फाइनल फिनिशिंग। तो फ्रेंड्स कई बार क्या होता है, ऐसे ऐसे कस्टमर आ जाते हैं कि उनको बहुत ही कम रेट के ऑर्डर का केक चाहिए होता है, तो ना नहीं करनी चाहिए। कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स, किसी केक में उतना ही मिल जाता है जितने का उसमें सामान लगा, तो वो भी आपको बनाना चाहिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं, होम बेकर्स तो स्पेशली जानते हैं कि अक्सर ऑर्डर ही कितने किस्मत से आते हैं और उसको भी हम खाली हाथ लौटा दें तो जो आ रहा है वो भी चला जाएगा। तो ऐसा ना करें, अगर दो सौ रुपये में भी Cake का Order मिल रहा है ना तो बेझिझक उसे ले लें। काम 200 वाला ना करके थोड़ा अच्छा ही करके दें सो that आपको आगे भी ऑर्डर्स मिले, बट अपना नाम बिल्कुल भी खराब ना होने दें। और प्रॉफिट का कोई बात नहीं फ्रेंड्स, कभी ज्यादा तो कभी कम, ये तो लाइफ है, चलता रहता है। लेकिन बिन प्रॉफिट के भी आप बहुत कुछ कमा सकते हैं। और अगर आप होम बेकर के साथ यूट्यूबर हैं, अपने वीडियोस वगैरह बनाते हैं, तो बस फिर तो कोई टेंशन ही नहीं। आपने इतने लोगों को सिखा करके जो दुआएं कमाई हैं वो काफी हैं। कभी कदार तो फ्रेंड्स हम कर ही सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए केक की आइसिंग तो हो गई है। अब मैंने बिल्कुल वन टेबल स्पून के करीब ब्लू कलर की क्रीम रेडी की है, सिंपली जरा सा लिक्विड कलर डाल करके, क्योंकि क्रीम ही बहुत कम थी। और ऊपर केक के ना लगा करके जस्ट स्मज कर रही हूँ मैं। यहाँ पर हम कोई भी फिनिशिंग इसके ऊपर नहीं करेंगे क्योंकि मैं एक स्काई यानी कि आसमान का टेक्सचर इस पर दे रही हूँ, तो बहुत स्मूथ फिनिशिंग की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है।
और बस रैंडमली आप स्ट्रोक मार दीजिए तो जो बिगिनर है वो भी आराम से इस केक को बना सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल रैंडम स्ट्रोक मैंने मारा है, कहीं भी आपको लगना नहीं चाहिए कि हमने इसकी फिनिशिंग दी है। हाँ, क्रीम अच्छे से स्मज होनी चाहिए, कहीं भी डार्क पैच नहीं होना चाहिए। अब जो हमने ये डॉल की कटिंग करके रखी थी ना फ्रेंड्स, इसको अच्छे से आप सैनिटाइज जरूर कर लीजिएगा, क्लीन होना चाहिए आपका एकदम। और अब इसको केक के सेंटर में मैं ऐसे प्लेस करूंगी कि हेड के पास, सर के पास थोड़ी सी स्पेस रहे और नीचे थोड़ी ज्यादा रहे। अब मैंने थोड़ी सी क्रीम में मिलाया है ग्रीन जेल कलर और एक पाइपिंग बैग में उसे भरा है, छोटा सा छेद कट किया है। और जहां हमने डॉल लगाई है ना, उसके नीचे वाले पार्ट पर इस तरीके से लंबी लंबी जैसे घास उगी हुई है वैसा टेक्सचर देंगे। तो मैं लंबी लंबी बना रही हूँ, आप ज्यादा प्रेशर देंगे तो ये कर्व वाली भी निकलेंगी ऐसी। तो अच्छे से इसको भर दीजिएगा तो आपकी डॉल जो है वो ऐसा लगेगा जैसे कहीं गार्डन में खड़ी है। और पीछे का जो आसमान का हमने टेक्सचर दिया है वो भी बहुत ही लाजवाब लगेगा। फ्रेंड्स देखिएगा पूरा वीडियो एंड में ये कितना सुंदर लगेगा आपको। ये देखिए अच्छे से मैंने सारे गैप्स को भर दिया है। अब इसी पाइपिंग बैग का आगे से मैंने उल्टा भी कट दिया और जैसे पत्ती बनाने में देते हैं बिल्कुल वही, और बीच बीच में इस तरीके से जैसे लंबी वाली ग्रास होती है उसका टेक्सचर देंगे। ये देखिए तो जो डॉल है वो बिल्कुल लग रही है कि घास में कहीं खड़ी है। ये देखिए अच्छे से इसको बना देंगे। ये मेरा आधा केजी का केक है फ्रेंड्स, अगर एक केजी का होगा ना तो स्पेस आपको और भी ज्यादा मिलेगी, आसमान और भी ज्यादा सुंदर लगेगा। तो आप जरूर ट्राई कीजिएगा छोटे बड़े केक में। और अब मैंने थोड़ी सी ही क्रीम में ली है पिंक कलर की क्रीम और उसका भी पाइपिंग बैग में छोटा सा छेद कट किया है। और अब कहीं कहीं पर ग्रास में ना ये फ्लावर का टेक्सचर देंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो अच्छे से छोटा छोटा करके आप दे दीजिएगा। और फ्रेंड्स देखिए इस पूरे केक में मैं कोई नोजल भी यूज नहीं कर रही हूँ, तो एक बेनिफिट ये भी है। कई बार क्या होता है हम नोजल ना होने की वजह से कुछ कुछ नहीं कर पाते, तो इमरजेंसी में कहीं कहीं आप गए हो, केक बनाना हो, सामान ना हो, तो आप ऐसे भी अपना काम चला सकते हैं। ये देखिए, और यहाँ फ्रेंड्स एक बहुत बड़ी गलती हुई, इसी पिंक कलर की क्रीम से मैंने बॉर्डर बनाया था पर्ल वाला, जिसके समय मैं कैमरा ही ऑन करना भूल गई और ये बन गया, देखिए तब याद आया। बट आप ये बना सकते हैं आराम से, मैंने बहुत सारे अपने वीडियोज में आपको सिखाया है। और अब लास्ट में फाइनली मैं अपना सिल्वर लस्टर जो डस्ट होता है उसको अपने पंप के अंदर डाल करके स्प्रे कर रही हूँ। ये पाउडर फॉर्म में होता है और ये कोई शिमर नहीं है, डस्ट होती है फ्रेंड्स। बहुत सारे लोग इस पर भी comment करते हैं कि मैम ये क्या है, और अगर डिटेल में इसका वीडियो देखना चाहते हैं तो वो आपको तारामधु डायरीज पर मिल जाएगा, मैंने उसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया है। और पूरे केक पर देखिए मैंने इसे स्प्रे कर दिया है और अब आप देख सकते हैं हमारे केक की फाइनल लुक। कितने प्यारे ये पिंक कलर के जो मोती जैसे पर्ल्स लग रहे हैं, हमारी डॉल भी इतनी क्यूट लग रही है, उसकी जो ड्रेस है वो भी उसमें सूट कर रही है, तो मतलब मजा ही आ गया। तो देखिए मुझसे तो उन्होंने बोला था कि 200-250 में बना दीजिए, मैं चाहती तो एक डॉल topper लगा करके कुछ बड़ा सा केक भी बना सकती थी, बट देखिए एज अ होम बेकर वो हमें लॉस में होता और मुझे कम पैसों में भी केक बना करके देना आना चाहिए, तो इसीलिए मैंने आज ये वीडियो आपके साथ शेयर की। अभी बहुत सारे लोग बोलेंगे कितना कमाती हो, तो।
केक तो महंगा बना करके दे देती गरीब बच्ची को। तो देखिए हम कर तो बहुत कुछ सकते हैं, बट हमें कम में भी मैनेज करना आना चाहिए। तो मेरे बहुत सारे होम बेकर्स हैं, वो बोलते हैं कम रेट में भी मैम बनाना सिखाइए, तो आज मैंने ये कर दिखाया है। देखिए तो आप इस design को आराम से बेझिझक घर में या अपने केक्स में ट्राई कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ये मुझे जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, बिना कंजूसी किए इसे शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। और हाँ, बेकिंग से रिलेटेड, मेरे ब्लॉग से रिलेटेड मैं कैसे काम करती हूँ इसको देखने के लिए आप मेरे Taramadhu डायरीज चैनल को भी विजिट करके SUBSCRIBE कर सकते हैं। और अभी आगे आने वाली वीडियोज में फ्रेंड्स आपके लिए बहुत ही प्यारा सा एक सरप्राइज है। मैं एक बहुत ही अच्छा सा एक कॉन्टेस्ट भी ला रही हूँ जिसमें आप ढेरों इनाम भी पा सकते हैं। तो बने रहिए मेरे चैनल पर। मिलते हैं जल्दी नई सी इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ और उस कॉन्टेस्ट की इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.